Hi guys, welcome back to my channel. Guys, आज मैंने jashan के बालों पर लगाया है दही। जैसे कि विंटर स्टार्ट है और विंटर में ना मैं jashan को गर्म पानी से हेयर वॉश करवाती हूँ, जिस वजह से ना उसके बालों में डैंड्रफ हो गया है। तो डैंड्रफ को ख़त्म करने के लिए मैं उसके बालों पर दही लगा रही हूँ। दही हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। वो दही एज अ कंडीशनर भी वर्क करता है और दही से ना आपके अगर बालों में डैंड्रफ है, ईचिंग अगर आपको हो रही है, तब भी आप दही का यूज़ कर सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा ठंडा दही नहीं लेना है क्योंकि विंटर्स है, तो आप नॉर्मल दही लीजिए जो बिल्कुल भी फ्रिज में रखा हुआ ना हो। देखिए, मैंने एक कटोरी दही ली है क्योंकि jashan के बालों की लेंथ बहुत ज़्यादा लंबी है। स्कैल्प एंड लेंथ पर मुझे अच्छी तरह से दही लगाना है, मसाज करनी है। इससे डैंड्रफ की प्रॉब्लम जितनी भी jashan को है वो सारी ख़त्म हो जाएगी। तो हेयर वॉश करने से पहले मैं jashan के बालों पर लगा रही हूँ दही। jashan को ना मैं गर्म पानी से हेयर वॉश करवाती हूँ, जिस वजह से डैंड्रफ हो गया है। अगर आपको वैसे भी बाल डैंड्रफ है, आपके बाल छोटे हैं या लंबे हैं, आप दही का यूज़ कीजिए। इससे आपके बाल एक तो कंडीशनर भी होंगे, आपके बाल बिल्कुल स्मूथ सिल्की हो जाएँगे, टेंगल्स आपके बालों में नहीं पड़ेंगे, डैंड्रफ की प्रॉब्लम ख़त्म होगी, ईचिंग नहीं होगी। तो देखिए, इस तरह से ना मैं jashan के सबसे पहले स्कैल्प पर दही लगा रही हूँ। दही के इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं ना कि मतलब दही से आपके बाल बहुत ही ज़्यादा हेयर फॉल की प्रॉब्लम आपकी कम होगी, डैंड्रफ की प्रॉब्लम कम होगी, ईचिंग कम होगी। इसमें आप मैंने कोई भी चीज़ ऐड नहीं किया। अगर आपको डैंड्रफ ज़्यादा है तो आप लेमन भी इसमें ऐड कर सकते हैं। आपको कोई भी महंगे प्रोडक्ट यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल दही का यूज़ करके ही आप अपने बालों की सारी प्रॉब्लम्स को ख़त्म कर सकते हैं। सिर्फ थर्टी मिनट्स के लिए आपको इसे लगा रहने देना है। आप चाहे तो खट्टी लस्सी का भी यूज़ कर सकते हैं, जो चार से पाँच दिन तक दही पड़ा रहता है उसका भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा ठंडा मत यूज़ कीजिए क्योंकि विंटर्स हैं तो नॉर्मल दही ही यूज़ कीजिए। गर्मी में तो हम ठंडा दही भी यूज़ कर सकते हैं। लेंथ पर भी मैं लगा रही हूँ क्योंकि ना jashan के बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई ड्राई हो जाते हैं हेयर वॉश करवाने के बाद, तो दही से उसके बाल काफ़ी ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे, बालों में शाइन भी आएगी, बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेंगे। थर्टी मिनट्स के लिए इसे एज it is लगा रहने दें। मसाज भी आप करें स्कैल्प पर। मसाज करने के बाद थर्टी मिनट्स के लिए इसे लगा रहने दें। आप अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग दही यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके बाल छोटे हैं तो आप दही की क्वांटिटी कम भी ले सकते हैं। अगर आपके बाल लंबे हैं तो दही ज़्यादा भी ले सकते हैं। एक बार आप ऐसे दही का यूज़ करके देखें, आपको अपने बाल इतने ज़्यादा हेल्दी लगेंगे ना। हफ्ते में एक बार आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद जब आपके बाल अच्छी तरह से सूख जाए ना, हेयर वॉश करने के बाद अच्छी तरह से बालों पर ऑयलिंग कीजिए, डैंड्रफ तो बिल्कुल ख़त्म ही हो जाएगा। तो देखिए, इस तरह मैंने थर्टी मिनट्स के लिए बालों पर दही को लगा रहने दिया है।
आफ्टर थर्टी मिनट्स अब मुझे jashan को हेयर वॉश करवाना है। सबसे पहले मैं उसके बालों पर पानी डाल रही हूँ ताकि सारा दही बालों में से निकल जाए। इसके बाद मुझे शैम्पू का यूज़ करना है। मैंने पानी थोड़ा सा गर्म किया है। बहुत ज़्यादा गर्म पानी से आपको हेयर वॉश नहीं करना, नॉर्मल पानी से हेयर वॉश कीजिए। इसके बाद जो आपको शैम्पू यूज़ करना है वो यूज़ कीजिए। कंडीशनर यूज़ करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। नेचुरली अपने बालों को एयर ड्राई होने दें। आपके बाल काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग, स्ट्रॉन्ग और हेल्दी बनेंगे। आप jashan के बालों की लेंथ देख सकते हैं कि उसके बालों की लेंथ कितनी ज़्यादा अच्छी है, कितने सुंदर, कितने हेल्दी उसके बाल हैं। jashan को हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं है, सिर्फ डैंड्रफ की वजह से मैं दही का यूज़ करती हूँ। दही के और भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे हैं। तो लास्ट में आप jashan के बाल देख सकते हैं कि उसके बाल कितने ज़्यादा सुंदर हैं, कितने हेल्दी लग रहे हैं। तो गाइज़ अगर आपको भी हेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप दही का इस तरह से यूज़ कीजिए, आपको बहुत ही अच्छे वाले फ़ायदे देखने को मिलेंगे। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। jashan की वीडियो तो आप सब वैसे भी काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं, तो होप आपको ये भी अच्छी लगी होगी। आप और आप वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। Thanks For Watching.